प्रिय मित्रों, आप सभी को प्रेम भरा प्रणाम। आशा है आप सभी कुशल से हैं और हमारे साथ मिलकर परमेश्वर के वचन से बुद्धि और ज्ञान और समझ प्राप्त कर रहे हैं उस कार्यक्रम में जिसका नाम है सत्य वचन। और मैं एक बार पुनः आपका इस कार्यक्रम में स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम इन दिनों सुलेमान के नीति वचनों पर मनन कर रहे हैं और बुद्धि की बातों को जान रहे हैं। इस अध्याय में हम बुद्धिमान और मूढ़ के कुछ मुख्य अंतर को देखने पाएंगे कि बुद्धिमान को क्या लाभ होता है और मूढ़ किन लाभों से वंचित रह जाता है। मूल बात तो यही है कि मूर्खता या बुद्धिमानी हमें जन्म से ही प्राप्त नहीं होती है, पर यह हम पर निर्भर करता है कि हम अपने जीवन को कैसे बनाना चाहते हैं। आप चाहें तो बुद्धिमान हो सकते हैं, क्योंकि उसका सूत्र हमारे पास बाइबल में दिया गया है, और वह है कि आप परमेश्वर का भय माने और उसके वचनों का अनुसरण करें। पर आप यदि परमेश्वर के वचनों को अनदेखा करते हैं या उन्हें जानना नहीं चाहते हैं तो यह मूर्खता की बात है और आप जानबूझकर स्वयं को अंधकार की ओर ढकेल रहे हैं। बाइबल कहती है कि जीवन और मृत्यु दोनों हमारे सामने हैं, बुराई और भलाई दोनों हमारे सामने हैं, बुद्धिमानी और मूर्खता दोनों हमारे सामने हैं। आप क्या चुनना चाहते हैं, आपके निर्णय पर निर्भर करता है। आइए अध्ययन में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि बुद्धि हमें और क्या शिक्षा देती है।
मित्रों, इन दिनों हम नीतिवचन की पुस्तक से अध्ययन कर रहे हैं और आज हम अपने अध्ययन को नीतिवचन नौ उसके छह पद से आरंभ करेंगे। आइए हम पढ़ें। भोलों का संग छोड़ो और जीवित रहो, समझ के मार्ग में सीधे चलो। कुछ लोग सुनेंगे नहीं, वे ठट्ठा करने वाले हैं, उनके साथ समय गंवाना ठीक नहीं है। लगभग प्रत्येक कलीसिया में एक ऐसा गुट होता ही है जो परमेश्वर के वचन का विरोध करता है। क्या हमें उन्हें वचन सुनाते रहना है? नहीं। प्रभु यीशु ने कहा कि हमें सुअरों के आगे मोती नहीं डालने हैं। अब अगले तीन पद देखें। कुछ टीकाकारों के विचार में इन पदों को यहाँ नहीं होना चाहिए, वे अलग से यहाँ जोड़े गए हैं। मेरे मित्रों, उनका स्थान यही है। नीतिवचन नौ उसके सात से नौ पद में लिखा है, जो ठट्ठा करने वाले को शिक्षा देता है वह अपमानित होता है, और जो दुष्ट जन को डांटता है वह कलंकित होता है। ठट्ठा करने वाले को न डांट, ऐसा ना हो कि वह तुझसे बैर रखे। बुद्धिमान को डांट, वह तो तुझसे प्रेम रखेगा। बुद्धिमान को शिक्षा दे, वह अधिक बुद्धिमान होगा। धर्मी को चिता दे, वह अपनी विद्या बढ़ाएगा। आप परमेश्वर का वचन मनुष्यों को सुनाएंगे तो वे आपसे घृणा करेंगे। युगों से ऐसा होता आ रहा है। कुछ लोग इतने अधिक सतही, खाली और अज्ञानी होते हैं कि वे परमेश्वर के वचन को ग्रहण ही नहीं करेंगे। आज आप किसी मुक्त विचारवादी मनुष्य के बारे में सुनते हैं कि वह कैसा उदार विचारों का मनुष्य है, परंतु क्या आप जानते हैं कि ऐसों ही ने हमारे स्कूलों से नैतिक शिक्षा को बाहर किया है। वे रूढ़िवादियों को धर्म के अंधे कहते हैं। मैं सच कहूं तो मुझे स्कूलों में विकासवाद की शिक्षा पर कोई आपत्ति नहीं है, यदि मुझे भी बाइबल सिखाने की अनुमति दी जाए, परंतु उदार विचार रखने वाले इसकी अनुमति नहीं देंगे। उनके पास कितनी भी उपलब्धियां क्यों ना हो, वे अज्ञानी ही हैं। यदि वे परमेश्वर के वचन की शिक्षा न दे तो मैं उन्हें पिछड़ा हुआ ही कहूंगा। सीधी सी बात तो यह है कि थोथा चना बाजे घना, मतलब यही है कि जितनी की बुद्धि नहीं उतनी की दिखावा करते हैं। सच तो यह है कि मेरी भेंट आज तक किसी उदार विचार वाले से नहीं हुई जो यह सोचता हो कि वह बुद्धिमान नहीं है। वह सोचता है कि उसे सब कुछ आता है, परंतु वह वास्तव में न तो कुछ जानता है और न ही उसे ज्ञान है। मनुष्य जितना अधिक जानता है उतना ही अधिक वह अपने अज्ञान और अपनी सीमाओं को पहचानता है। एक महान उपदेशक जिसके पास मेरे विचार में मनुष्यों में प्रवीण बुद्धि थी, प्रायः कहा करते थे, मैं जितना अधिक बाइबल अध्ययन करता हूँ उतना ही अधिक मुझे बोध होता है कि मैं बाइबल के बारे में कैसा अज्ञानी हूँ। मेरे मित्रों, आप बाइबल का अध्ययन करें और आपको यह बोध न हो कि आप बाइबल के बारे में कैसे अज्ञानी हैं। मेरे मित्र, आप अपने अज्ञान के बोध के बिना बाइबल नहीं पढ़ सकते हैं। परंतु ठट्ठा करने वालों को वचन के अध्ययन में रुचि नहीं होती है। उसे वचन सुनाकर आप अपना समय न गंवाएं। नीतिवचन नौ उसके दस में लिखा है, यहोवा का भय मानना बुद्धि का आरंभ है और परम पवित्र ईश्वर को जानना ही समझ है। ऐसा लगता है कि हमने यह पद पहले भी पढ़ा है। जी हाँ, जब बालक घर में था तब उसका पहला पाठ था। नीतिवचन एक के साथ में लिखा है, यहोवा का भय मानना बुद्धि का मूल है, बुद्धि और शिक्षा को मूढ़ ही लोग तुच्छ जानते हैं। अब वह जीवन और बुद्धि के कॉलेज में है। वह बुद्धि के विश्वविद्यालय में नया है और उसका पहला पाठ है, यहोवा का भय मानना बुद्धि का मूल है। बुद्धि और शिक्षा को मूढ़ ही लोग तुच्छ जानते हैं। हम सबका आरंभ यहीं से होता है। यदि आपने यहाँ से आरंभ नहीं किया है तो आपने अभी भी नहीं किया है। यह पुस्तक कहती है कि इस संसार में मनुष्य परमेश्वर बिना निर्वाह करे तो वह मूर्ख है। हम आज सुरक्षा की इतनी अधिक चिंता करते हैं। सड़कों पर सुरक्षा, घर में सुरक्षा, बुढ़ापे में सुरक्षा आदि। हम बीमा करवाते हैं और उसकी किश्तें चुकाते हैं। यह एक बुद्धिमानी की बात है। मेरे भाइयों, यह तो ठीक है, परंतु अनंत जीवन के बारे में आपने क्या सोचा है? क्या आपके पास अनंत जीवन का बीमा है? परमेश्वर से रहित जीवन कैसी मूर्खता है। यहोवा का भय मानना बुद्धि का मूल है। नीति वचन नौ उसके ग्यारह और बारह में लिखा हुआ है, मेरे द्वारा तो तेरी आयु बढ़ेगी और तेरे जीवन के वर्ष अधिक होंगे। यदि तू बुद्धिमान हो तो बुद्धि का फल तू ही भोगेगा, और यदि तू ठट्ठा करे तो दंड केवल तू ही भोगेगा। जी हाँ, यदि आप बुद्धिमान हैं तो अनंत जीवन के लिए तैयारी कर लें। यदि आप ठट्ठा करें और इन बातों की निंदा करें तो आप दंड के लिए तैयार हो रहे हैं। यह कठोर लगेगा, परंतु किसी को तो कहना ही होगा। आप नरक के मार्ग पर अग्रसर हैं। यदि तू ठट्ठा करे तो दंड केवल तू ही भोगेगा। जी हाँ, यदि आप अपनी इच्छा से चलना चाहते हैं तो आप ही हानि उठाएँगे। मुझे एक नास्तिक ने कहा, उपदेशक सर, मैं इस अनंत जीवन और प्रभु यीशु के बारे में चिंता नहीं करता, करने वाले करते रहें। मैंने उससे कहा, मान लीजिए कि आप सही हैं और अनंत जीवन नहीं है, तो आप और मैं एक ही स्थान पर हैं, परंतु यदि मैं सही हूँ और आप गलत हैं तो मेरे मित्र, आप संकट की स्थिति में हैं। एक और नास्तिक था, उसने मुझसे कहा, मैं अति संतुष्ट होता यदि यह तथ्य न होता कि बाइबल सही है।
जी हाँ, हो सकता है। यह उस हर एक मनुष्य के लिए एक भयानक सत्य है जो परमेश्वर से मुंह मोड़ लेता है। आइए आज हम आगे बढ़ते हुए देखेंगे मूर्ख स्त्री की पाठशाला। नीति वचन नौ के तेरह में लिखा है, मूर्खता रूपी स्त्री बकबक करने वाली है, वह तो भोली है और कुछ नहीं जानती। देखिए, मूर्खता का भी अपना स्कूल है, अनेक स्कूल हैं। नीति वचन नौ के चौदह में लिखा है, वह अपने घर के द्वार में और नगर के ऊंचे स्थानों में अपने आसन पर बैठी हुई, उन्हें प्रचार करने की आवश्यकता नहीं, मनुष्य स्वयं ही वहां आ जाता है। हजारों मनुष्य इन स्कूलों में जाते हैं। नीति वचन नौ उसके सोलह से अठारह में आगे लिखा है, जो कोई भोला है वह मुड़कर यहीं आए, जो निर्बुद्धि है उससे वह कहती है, चोरी का पानी मीठा होता है और लुके छिपे की रोटी अच्छी लगती है। वह यह नहीं जानता है कि वहां मरे हुए पड़े हैं और उस स्त्री के न्योताहारी अधोलोक के निचले स्थानों में पहुंचे हैं। कितने विद्वान कहलाने वाले वहां गए हैं और उनका दुखद अंत हुआ है। लॉर्ड बायरन ने अपने व्यभिचारी जीवन के अंत में लिखा, मेरा जीवन पीला पत्ता है, प्रेम के फूल और फल झड़ गए, केवल कीड़े, घुन और दुख बचा है। बायरन के पास इस संसार का सब कुछ था, रूप, बुद्धि, नाम, धन संपदा, सब कुछ, परंतु उसके अंतिम वचन थे, केवल कीड़े, घुन और दुख बचा है। मूर्ख स्त्री के स्कूल ने उसकी यह दशा की थी। मेरे मित्रों, एक प्रसिद्ध सिनेमा सितारा था, उसने विश्व सुंदरियों से विवाह किया था, परंतु एक दिन उसने वृद्धावस्था में आत्महत्या की। उनकी अंतिम टिप्पणी थी, मैं इस जीवन से ऊब गया हूं, कैसी त्रासदी है। मूर्खता की पाठशाला अब भी चल रही है। वहां प्रवेश पाने वालों की लंबी प्रतीक्षा सूची है, परंतु वह नहीं जानता कि वहां मरे हुए पड़े हैं और उस स्त्री के न्योताहारी अधोलोक के निचले स्थानों में पहुंचे हैं। इसी के साथ अध्याय नौ समाप्त होता है और अब हम अध्याय दस में आते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे सुलेमान के नीति वचन उसी ने लिखे और क्रमबद्ध किए। यहाँ से नीति वचनों के संग्रह का दूसरा मुख्य भाग आरंभ होता है। इसमें देखेंगे कि युवा विद्यार्थी को जीवन के मार्ग में चलने के निर्देश दिए गए हैं। ये शिक्षाएं हमें प्रभु यीशु की पाठशाला में ग्रहण करना है। नीति वचन दस के एक में लिखा है, सुलेमान के नीति वचन, बुद्धिमान पुत्र से पिता आनंदित होता है, परंतु मूर्ख पुत्र के कारण माता उदास रहती है। ध्यान दीजिए, बुद्धिमान पुत्र से पिता आनंदित होता है।
जब एक बालक अपनी कक्षा में प्रथम आता है या खेलकूद में पुरस्कार पाता है या कहीं किसी काम में नाम कमाकर आता है, तब उसका पिता सबसे अधिक उसकी चर्चा करके बहुत खुश होता है। मेरा पुत्र क्रिकेट टीम का कप्तान है या मेरा पुत्र पीएचडी करके कॉलेज में पढ़ा रहा है। अब यदि एक बालक कक्षा में फेल हो जाता है और बड़ा होकर नौकरी नहीं करता, तो उसका पिता किसी से उसकी चर्चा ही नहीं करना चाहता है। वह अपना मुंह बंद रखता है। लिखा है, परंतु मूर्ख पुत्र के कारण माता-पिता उदास रहते हैं। ऐसी स्थिति में माँ को दुख होता है, पिता तो चुप रहकर अलग हो जाता है। यह ऐसे जीवन का कैसा चित्रण है। पुत्र या तो बुद्धिमान हो सकता है या मूर्ख होगा। नीतिवचन दस के दो में लिखा है, दुष्टों के रखे हुए धन से लाभ नहीं होता, परंतु धर्म के कारण मृत्यु से बचाव होता है। दुष्टों के रखे हुए धन से लाभ नहीं होता है। अति धनवान मनुष्यों ने मरते समय अपना धन यहीं छोड़ दिया है। वे न तो उसे अपने साथ ले जा पाए और न ही उसका इस पृथ्वी पर आनंद ले पाए। धर्म के कारण मृत्यु से बचाव होता है। मसीह हमारे लिए ज्ञान ही नहीं, धार्मिकता भी हुआ है। यूहन्ना तीन के सोलह में लिखा है, जो कोई उसमें विश्वास करे वह नाश ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। नीतिवचन दस के तीन में लिखा है, धर्मी को यहोवा भूखों मरने नहीं देता, परंतु दुष्टों की अभिलाषा वह पूरी होने नहीं देता। आपको स्मरण होगा कि हर एक मनुष्य के लिए नीतिवचन है और बाइबल के नायकों के चरित्र से मेल खाते नीतिवचन भी हैं। धर्मी को यहोवा भूखों नहीं मरने देता। यह वचन हमें यूसुफ का स्मरण करवाते हैं। उसे मिस्र में दास होने को बेच दिया गया था और ऐसा प्रतीत होता था कि परमेश्वर उसे भूल गया है, परंतु उसने परमेश्वर पर से भरोसा नहीं हटाया। हमने देखा है कि परमेश्वर ने उसे त्यागा नहीं था। परमेश्वर ने ऐसा किया कि वह बंदी गृह में डाला गया और वहां से निकालकर मिस्र का प्रधानमंत्री बनाया गया। नीतिवचन दस उसके चार पद में हम पढ़ते हैं, जो काम में ढिलाई करता है वह निर्धन हो जाता है, परंतु कामकाजी लोग अपने हाथों के द्वारा धनी होते हैं। मेरे प्रियो, लोगों में कैसा अंतर है। कुछ विश्वासी अति उदार होते हैं तो कुछ अत्यधिक कंजूस। यह बड़ा दिलचस्प है कि तंग व्यक्ति का हाथ सदैव कमी में ही रहता है। इसके विपरीत एक उदार मनुष्य का जीवन भरपूरी का होता है। आपके विचार में क्या यह पद आपको अब्राहम का स्मरण नहीं करवाता है?
वह एक उदार मनुष्य था। उसने अपने भतीजे लूत से कहा कि उसे जो अच्छा लगे ले लें, जो बचेगा उसे वह ले लेगा। अब्राहम को चुनाव करने का पहला अधिकार था। अच्छी भूमि यर्दन की घाटी थी। लूत ने सोचा होगा कि अब्राहम कैसा मूर्ख है। लूत ने स्वार्थ से भरकर सबसे उत्तम भूभाग चुना, परंतु अंत में वह नाश हुआ। कामकाजी लोग धनी होते हैं। बाइबल में दो शब्द साथ साथ नहीं चलते, विश्वास और आलस्य। आलसी विश्वास में सच्चा विश्वास नहीं होता है। जो परिश्रमी है वह कामकाजी होता है। इससे मुझे प्रेरित पौलुस का स्मरण आता है, जब उसे परमेश्वर ने बुलाया तब उसने आलस के कारण विलंब नहीं किया। बुद्धिमान पुत्र से पिता प्रसन्न होता है, परंतु पुत्र यदि मूर्खता करे तो पिता से अधिक माता का मन दुखी होता है। नीतिवचन दस के पांच में हम पढ़ते हैं, जो बेटा धूप काल में बटोरता है वह बुद्धि से काम करने वाला है, परंतु जो बेटा कटनी के समय भारी नींद में पड़ा रहता है वह लज्जा का कारण होता है। यह भी विषम विचारों का नीतिवचन है। वह पुत्र जो ग्रीष्म काल में परिश्रम करता है वह बुद्धिमान कहलाता है, परंतु जो पुत्र कटनी के समय सोता है वह आलसी है, वह काम करना नहीं चाहता। मेरे युवा मित्रों, आपको यह समझ लेना है कि परमेश्वर आपको प्रशिक्षण देना चाहता है और आपको शिक्षा देना चाहता है। अपनी युवावस्था में मैं एक छोटी कलीसिया में सेवा कर रहा था, परंतु वहां मुझे अपने कार्य में संतुष्टि नहीं थी। मैं प्रभु के लिए और अधिक कुछ करना चाहता था। मेरी पत्नी बहुत अच्छी है। उसने मुझे प्रोत्साहित किया कि मैं और अधिक बाइबल अध्ययन करूं। मैं अपना समय बचा रहा था और मैंने समय का लाभ उठाया। मैं इसके लिए परमेश्वर का अत्यधिक आभारी हूं। अब जब मैं अपनी टीवी और सभाओं की सेवा में व्यस्त था, तब किसी ने मुझसे पूछा, आप इतना अधिक व्यस्त रहते हैं, आपको तैयारी करने का समय कब मिलता होगा? मैं जब छोटी रीति में सेवा कर रहा था तब परमेश्वर ने मुझे तैयारी के पांच वर्ष दिए और वह समय भी दिया कि मैं उस तैयारी को व्यवहारिक रूप दूं। अतः आज मैं प्रत्येक युवक से कहने योग्य हूं कि यदि वह परमेश्वर की सेवा करना चाहता है तो तैयारी करना अभी से आरंभ कर दें।
सदा स्मरण रखें, जो बेटा धूप काल में बटोरता है तो वह बुद्धि से काम करने वाला है। नीति वचन महान वचन है, अनंत सत्य है। ये वचन आपको आकाश की उड़ान के लिए नहीं, परंतु दैनिक जीवन के लिए तैयार करते हैं। यदि आप उन्हें अंतर्ग्रहण नहीं कर पा रहे हैं तो उनके साथ समस्या नहीं है, समस्या आपके साथ है। नीतिवचन दस के छह में लिखा है, धर्मी पर बहुत से आशीर्वाद होते हैं, परंतु उपद्रव दुष्टों का मुंह छा लेता है। यह नियम के दो नायकों का कैसा अद्भुत चित्र है। धर्मी पर बहुत से आशीर्वाद होते हैं। यह मुझे शमूएल का स्मरण करवाता है, परंतु उपद्रव दुष्टों का मुंह छा लेता है। यह राजा शाऊल का चित्रण है। आइए हम आगे पढ़ें। नीतिवचन दस उसके सात में लिखा है, धर्मी को स्मरण करके लोग आशीर्वाद देते हैं, परंतु दुष्टों का नाम मिट जाता है। जी हाँ, मुझे इस संदर्भ में कुछ विश्वासी मनुष्यों का स्मरण होता है जो कभी प्रसिद्धि के शिखर पर थे, परंतु आज उनका नाम लगभग नहीं के बराबर ही है। मेरे विचार में इस पीढ़ी के लोग पचास वर्ष पश्चात गुमनामी में होंगे, परंतु डीएल मूडी जिसने परमेश्वर के लिए कुछ किया, चिर स्मरणीय है। नीतिवचन दस उसके आठ में आगे लिखा है, जो बुद्धिमान है वह आज्ञाओं को स्वीकार करता है, परंतु जो बकवादी और मूढ़ है वह पछाड़ खाता है। बकवादी मनुष्य सदा बकबक करता रहता है। वह अपनी विचित्र कल्पनाओं में ही स्वयं को बुद्धिमान समझता है। उसके विपरीत बुद्धिमान मनुष्य आज्ञाओं को स्वीकार करता है। आपको स्मरण होगा कि नबूकदनेस्सर नाम का राजा था जो दानियल के सुझाव स्वीकार करता था और परिणाम स्वरूप समृद्ध हो रहा था। एक और राजा था बेलशस्सर, वह मूर्ख था और लिखा है दानियल अध्याय पांच में, एक रात वह बहुत बड़ा भोज कर रहा था और वहीं उसका अंत हो गया, उसके संपूर्ण राज्य का अंत हो गया। नीति वचन दस के नौ में लिखा है, जो खराई से चलता है वह निडर चलता है, परंतु जो टेढ़ी चाल चलता है उसकी चाल प्रकट हो जाती है। इसे आज की लोकोक्ति में कहा जाता है, सदा सच बोलें। नीति वचन दस दस में लिखा है, जो नैन से सैन करता है उससे औरों को दुख मिलता है, और जो बकवादी और मूढ़ है वह पछाड़ खाता है। यह एक अद्भुत बात है, आंख और मुंह एक दूसरे से सहमत होते हैं। यदि कोई मनुष्य कुछ कहकर आंख मारता है तो इसका अर्थ है कि वह झूठ कह रहा है। उसका मुंह और उसका मन एक मत नहीं है। इसका परिणाम होगा कि वह दुख उठाएगा। जी हाँ, यह पद किस व्यक्ति पर बैठता है?
यहूदा इस्करियोती पर। यहूदा का यीशु को चुंबन धोखे का चुंबन था। चुंबन का अर्थ है अनुराग, परंतु यहूदा के संदर्भ में ऐसा नहीं था। मेरे मित्रों, आज हमारे बीच में भी बहुत से लोग इसी प्रकार का जीवन जी रहे हैं। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आज आप दूसरों को कष्ट पहुंचाने वालों में से हैं या आशीष बांटने वालों में से हैं? आज अवश्य ही इस पर विचार करें।
दोस्तों, वचन पुनः इस बात को कहता है कि बुद्धि प्राप्त करने का मूल है परमेश्वर का भय मानना, और मूर्ख ही उसे तुच्छ जानता है। हमें बार-बार इस बात को क्यों स्मरण दिलाया जा रहा है, क्यों वचन में इसे दोहराया गया है? क्योंकि इस बात को परमेश्वर हमें बार-बार बताना चाहते हैं कि यह बहुत महत्वपूर्ण है। आज संसार के लोगों की समस्या यह है कि हम सब कुछ अच्छा और भला परमेश्वर से प्राप्त करना चाहते हैं, पर हम उसके अनुसार परमेश्वर के वचनों पर चलना नहीं चाहते। कुछ पाने के लिए बहुत कुछ त्याग करना पड़ता है। हमारे परिवारों के आनंद और संपन्नता का कारण बुद्धि की बातों का अनुसरण ही है। यदि हम परमेश्वर के वचनों का तिरस्कार करें और उन्हें अपने जीवन में ना अपनाएं, तो निश्चित हमारे परिवारों के लिए यह शाप का कारण होगा, जो कि वचन में लिखा हुआ है। दोस्तों, स्मरण रखें कि बुद्धिमानी इस बात में है कि हम बुद्धि की बातों पर ध्यान दें, उस पर मन लगाएं, उसे अपनाएं और उसे व्यवहारिक बनाएं। आप अपने माता-पिता के लिए आदर का कारण और लज्जा का कारण ठहर सकते हैं, क्योंकि चुनाव आपके हाथों में है। वचन हमें बुद्धिमानी की एक और बात भी कहता है कि हमें अपने भविष्य के प्रति सजग और जागृत रहना चाहिए, क्योंकि भविष्य में हमें अपने कर्मों का लेखा देना है। आज जो हम कर रहे हैं उस पर विचार करना है, क्योंकि वही हमारे लिए भविष्य की आशीष और शाप निर्धारण करता है। आइए अपने आने वाले कल को बेहतर बनाने पर केंद्रित रहें और बुद्धिमानी से कार्य करें। आइए प्रार्थना करें। पिता, आपको धन्यवाद देते हैं कि आपने हमारे सामने जीवन और मृत्यु दोनों रखा है, भलाई और बुराई दोनों हमारे सामने हैं। पिता, लेकिन ये हमारा चुनाव है कि हम किसे चुनते हैं, किस बात को अपने जीवन में अपनाते हैं। प्रभु, आज संसार के अनेक लोगों की समस्या यही है कि हम बुराई को चुनते हैं और उसका कारण है हमारे अंदर छिपा हुआ पाप, जिसके अनुसार हमारा जीवन नियंत्रित होता है। हमारी प्रार्थना है प्रभु, विशेष तौर पे हमारे सारे दर्शकों के लिए, कि उनके जीवन में पिता आपकी बुद्धिमानी की बातें नियंत्रण करें। वे उन कार्यों को करें प्रभु, उस निर्णय को लें जो कि आपका वचन चाहता है, ताकि हम प्रभु आने वाले भविष्य में आपकी आशीषों के कारण ठहरें। प्रभु आप हमें एक विश्वास योग्य मनुष्य के रूप में देखने पाएं। प्रभु हमारी प्रार्थना है हमारे सभी दर्शकों के लिए कि उनके परिवार में आपकी उपस्थिति बनी रहे। प्रभु जी उनकी कमी और घटी को आप दूर करें और होने दे प्रभु कि ये परिवार जो आपसे प्रेम करते हैं, आपके वचन से प्रेम करते हैं, आप में सदा बढ़ते चले जाएं और हर एक बात में प्रभु आप उनके अपनी महिमा के लिए उपयोग करें। धन्यवाद के साथ इस विनती को यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। दोस्तों, आज के अध्ययन के द्वारा निश्चित आपने आशीष पाई होगी। आप अपने प्रार्थना निवेदन हमें हमारे फ़ोन नंबर पर भेज सकते हैं, जिसका हमें इंतज़ार है, क्योंकि हम प्रतिदिन आपके लिए प्रार्थना करते हैं। क्या आप हमें फ़ोन करके बताएंगे? क्योंकि हमें उसका इंतज़ार है। अगले प्रसारण में इस अध्ययन को आगे बढ़ाएंगे। तब तक परमेश्वर के साथ बुद्धिमानी के कार्यों में बढ़ते चले जाएं। प्रभु आपको आशीष दे।
पवित्र तू पवित्र, तू पवित्र यीशु। हाले हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। हो तेरी स्तुति आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना, महिमा से तेरी तू इस जगह को भर, जो भी तू चाहे तू यहाँ पर कर।
पिछले प्रश्न का उत्तर है बी, प्रभु यीशु। परमेश्वर के वचन अनुसार बुद्धि एक व्यक्ति है और वह प्रभु यीशु के व्यक्तित्व को प्रकट करती है। आज के अध्ययन पर आधारित प्रश्न है, धर्मी को यहोवा भूखों नहीं मरने देता। नीतिवचन दस का तीन का यह संदर्भ हमें बाइबल के किस चरित्र के जीवन का स्मरण करवाते हैं? ए यूसुफ, बी यीशु, सी दाऊद, डी सुलेमान। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान किए जाएँगे। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।